आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ not more than 2 persons attend their seminar in each of the months seminar can be held on either 10th or 27th day of the month no 2 seminars can be held on the same day total 8 persons हमें given है attend करते हूँ seminar date 10th and 27th March, June, October and November. Now, arrangement helps. W and N attend the seminar on the same month. W or N attend the seminar same month means एक पॉसिबिलिटी है वो, March में भी करते हूंगे, June में भी करते हूंगे, October and November में भी पॉसिबिलिटी है. Now, यहाँ पर फूर की से सागे W and N गी. There are three seminars between the seminars of X and O. X and O के between three seminars होंगे. अगर X attend करता है seminar, March में दस तारिको, 1, 2, 3, 3 seminar होंगे और O करेगा October में. Same ऐसे, अगर X करता है, March में 27th को, 1, 2, 3, 3 seminar होंगे आगे, O करेगा फिर, यहाँ पर October 27th को, यहाँ पर 2, 2 case बनेंगे, इस से जादा case हम निगलेंगे, यहाँ पर W does not attend their seminar in November, W attend नहीं करेगा seminar November में, ठीक है, W नहीं करेगा तो यहाँ फिर N दी नहीं करेगा, क्योंकि दोनों एक साथ एक इवन में attend करते है seminar होंगे, ठीक है, इसका मतलब जड करेगा पर जूं ले कर सकता है, यहाँ पर एन के बार यहाँ पर जूं में कर सकता है यहाँ अ murmular accurate में, जड फिर कर दूपर में तो जड जाब भी कर सकता है, एक की से यहाँ भी आ गया, यहाँ तोटल 3 cases आ गया है we attend his seminar in the month of November, we seminar attend करेगा month के November में अम यह एक प्लिस रुमेन इंगा, that means 27 हो करेगा, फिर भी, ठीक है में प meerघेजियन State करेड़ की फिर दो करेगा, फिर भी, फिर उचैनल सक्क्लिट में प आपके पर साथ हा इपानल इस समेनल पर सक्केज़ियन हम के में तो न यहां पर सक्ता है इतने परसे का gap आ गया 1 तो 1 का gap आ गया ठीक है इनके between 1 सेमिनार का gap आ रहा है ऐसे अगर हम N पे यहां देखें मिटल में N है 3 seminar gap हो रहा है N और B के between that means N यहां पर ठीक है बट यहां पर हम Z की position change करें कि अगर Z अक्टोबर में seminar tend करता है तो कि इतने परसे का पारा 1 2 3 तरीक आ रहा है ठीक है N मार्च में करता है तो 1 2 3 यहां भी तरीक आ गया let me यहां से इनकी position y से मार्च में tend करता है और N करता है यहां पर जून में यहां करेगा W यहां पर होगा Z तो कि y and z between three seminar gap है यहां से clear है ठीक है जड को पुर हम यहां से remove कर देते हैं तो कि z कि हम ने find out कर ली है ना o को भी remove कर लीते हैं यहां पर अब यहां पर remaining है one person that is m नौ हमने सबको arrange कर लिया है और question देखें which of the following person attend his seminar on 27th March 27th March को कुछा person seminar attend करेगा March है यहां पर seminar attend कर रहा है यहां पर x ना option check करें option b is correct x thank you Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के level तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करें doubt net आप यह WhatsApp कीचे अपने doubts 8444 पर